नमस्कार, मैं हूं उदय प्रताप सिंह और आप देख रहे हैं India News एंटरटेनमेंट। और आज हम आपको बताएंगे कि सलमान खान की नई फिल्म आपको देखनी चाहिए या फिर नहीं। तो पहले तो आपको साफ-साफ उत्तर दे देते हैं, जी हां, आपको ये फिल्म जरूर देखनी चाहिए और बड़े पर्दे पे ही फिल्म देखनी चाहिए, क्योंकि सलमान खान की फिल्में जो हैं वो बड़े पर्दे पे थिएटर में ही उसका असली मजा आता है। एक्शन है, गाने हैं, सलमान भाई का करिश्मा है, एटीट्यूड है, डायनामिज्म है, स्क्रीन प्रेजेंस है और बड़े पर्दे पे ही इसका मजा आता है। छोटे पर्दे टीवी पे या मोबाइल पे उसका बिल्कुल मजा नहीं आता, उतनी आपको फिल्म बिल्कुल वहां पसंद नहीं आएगी जितना आपको थिएटर में आएगी। जी हाँ, कुछ खामियां हैं उसके बारे में भी बताएंगे, मगर overall it's a yes that you must watch Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan. जी हाँ, फिल्म का नाम काफी रोमांचक है क्योंकि अक्सर जिंदगी में सलमान खान को रियल लाइफ में भी भाई बुलाया जाता है, भाईजान बुलाया जाता है, मगर इस फिल्म में किसकी भाई, किसके भाई बन रहे हैं और किसकी जान, ये आपको फिल्म में थोड़ा विस्तार से पता चलेगा, मगर आपको थोड़ा सा झलक, थोड़ा सा हिंट हम आपको इस रिव्यू में भी दे देते हैं। तो फिल्म का प्लॉट काफी सिंपल है कि सलमान खान के तीन भाई हैं, वो तीन भाई कुंवारे हैं क्योंकि उनके सबसे बड़े भाई सलमान खुद कुंवारे हैं, सलमान को कोई बीवी मिल नहीं रही है और इन तीनों भाई को मिल गई है मगर वो शादी नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि उनके बड़े भाई अब तक कुंवारे हैं। तो उन तीनों जो छोटे भाई हैं उनके सपनों को पूरा करने के लिए वो एक प्लान बनाते हैं। वो कहते हैं कि हम हमारे सबसे बड़े भाई के लिए भाभी ढूंढेंगे और वो भाभी मिल जाती है पूजा हेगड़े के अवतार में। जी हाँ, पूजा हेगड़े सलमान खान के शहर आती है और वहां लव एट फर्स्ट साइट तो नहीं मगर शायद थर्ड या फोर्थ साइट में लव जरूर हो जाता है। आ, कुछ रोमांटिक गाने हैं which do set the pace और फिर अक्सर सलमान खान और पूजा हेगड़े के बीच केमिस्ट्री, रोमांस जो है उसका फासला बढ़ जाता है। मगर फिर एक प्रॉब्लम आता है, वो प्रॉब्लम क्या है? वो ये है कि पूजा हेगड़े के भाई जो हैं, जिन्होंने वेंकटेश जो एक्टर हैं, जो साउथ में बहुत बड़े स्टार हैं, उन्होंने वो किरदार जो है वो निभाया है इस फिल्म में। उनका एक ही असूल है कि वो नॉन वायलेंट है। जी हाँ, वो अहिंसावादी हैं, वो किसी भी जंग में, किसी भी मार धाड़ में यकीन नहीं करते और सलमान खान काफी यकीन करते हैं। जी हाँ, भाईजान फिल्म में बहुत गुंडों को पीटते हैं फिल्म के शुरुआत से ही और फिर उनको एक चैलेंज मिलता है कि उनको ना सिर्फ अपने बस्ती को बचाना है मगर पूजा हेगड़े के परिवार को भी बचाना है गुंडे से। वो गुंडा उनके पीछे क्यों पड़ा हुआ है ये तो आपको फिल्म में ही पता चलेगा। वो क्या बचा पाते हैं पूजा के फैमिली को, अपने बस्ती को और अपना प्यार क्या बरकरार रख पाते हैं अपने वायलेंट अवतार के बावजूद। इन सब सवालों का जवाब आपको इस फिल्म में मिलेगा और बड़े मजेदार तरीके से मिलेगा। जी हाँ, सलमान खान तो उनका अभिनय तो बेहतरीन है ही, लार्जर देन लाइफ जैसे मैंने कहा परसोना उनका है। बहुत सारे रियल मीट्स रील इन्फ्लुएंसेस आपको इस फिल्म में दिखेंगे। जी हाँ, जैसे मैं पहले ही बता रहा था, भाई और भाईजान पे पन है। फिल्म में कुंवारे भी है सलमान खान, जैसे रियल लाइफ में है। फिल्म में दिखाया जाता है कि भाग्यश्री उनका उनकी पहली प्यार होती है, जो असल जिंदगी में भी सलमान खान की रील फर्स्ट हीरोइन थी, उनकी रील पहली प्यार थी। भाग्यश्री का एक स्पेशल कैमियो है, उसका उसके बेटे का भी एक स्पेशल कैमियो, और भी बहुत सारे कैमियो हैं, मगर मैं अभी पोल नहीं खोलूंगा क्योंकि फिल्म आपको खुद देखनी पड़ेगी। आ, मगर मैं आपको ये जरूर बता सकता हूं कि आ, आ, लास्ट गाना, उसके लिए आप जरूर वेट करिएगा क्योंकि उसकी प्रशंसा भी हो रही है और चर्चाएं भी हो रही हैं और क्रिटिसिज्म भी हो रहा है। मगर यो यो हनी सिंह फिल्म में के एंड में आपको दिखेंगे उस स्पेशल गाने में, और बाकी गाने भी एक आध दो एंटरटेनिंग हैं, कुछ थोड़े ज़्यादा बेहतर हो सकते थे। फिल्म की पेस भी कहीं ना कहीं स्लो डाउन हो, हो जाती है, editing could have been a bit better, मगर एक्शन सीक्वेंसेस बहुत उम्दा हैं। जी हाँ, एक्शन सीक्वेंसेस फर्स्ट हाफ में भी और सेकंड हाफ में भी बहुत अच्छे हैं। फिल्म का ओवरऑल कास्ट भी इज़ वेरी वेरी एंटरटेनिंग। उन्होंने सबने सलमान खान को बहुत अच्छे से सपोर्ट किया है। पूजा हेगड़े uh, बहुत खूबसूरत लग रही हैं, uh, अपने रोल में फिट इन काफ़ी हद तक हो रही हैं। वेंकटेश का भी अलग ही स्क्रीन करिश्मा है, परसोना है, स्क्रीन प्रेजेंस है। और जो फिल्म की एंसेंबल कास्ट है, including Siddharth Nigam, including Raghav Juyal, including Jassi Gill, Shehnaaz Gill, Palak Tiwari, Vijender Singh, Abhimanyu Singh, ये सब आपको बेहद पसंद आएंगे। और मैं ये भी आपको बताना चाहता हूं कि इस फिल्म में और भी बहुत सारे सरप्राइजेस हैं, जैसे मैंने पहले कहा वो मैं खोलना नहीं चाहता, मगर एज I said कि फिल्म ज़रूर आप एक बार जाके देखिएगा सलमान भाई के लिए, सलमान भाई के वन लाइनर्स के लिए, और थिएटर में ही देखिएगा क्योंकि वहीं आपको इस फिल्म का मजा आएगा।